इस कहानी की शुरुआत होती है माइलो नाम के एक आदमी से, जो ऑटिज्म नाम की एक दिमागी बीमारी से पीड़ित है। माइलो एक लेडी पर नजर रखे हुए था और अपने दिमाग में कुछ कैलकुलेशन कर रहा था। इसके साथ ही वह अपने आसपास हो रही चीजों को भी नोटिस कर रहा था, जैसे कि एक पैसेंजर बस, सड़क किनारे बैठा एक आदमी, सड़क पर मौजूद एक पॉट होल और तेज रफ्तार से आती हुई साइकिल। अब इन सभी चीजों को ध्यान में रखकर माइलो ने रोड को क्रॉस किया और अपनी जेब में पड़ी PENCIL को एक मेल बॉक्स पर रख दिया। माइलो के ऐसा करने से वहां एक चेन रिएक्शन की शुरुआत हो गई। जब एक टैक्सी पॉट होल से गुजरी तो पानी के छींटे के चलते वह PENCIL जमीन पर गिर गई। अब जमीन पर गिरी इस PENCIL को देखकर सड़क किनारे बैठा आदमी उसे उठाने गया, पर अगले ही पल वह साइकिल वाला इस आदमी से टकरा गया और यहाँ एक छोटा सा एक्सीडेंट हो गया। इस हादसे के चलते बस में मौजूद ड्राइवर का ध्यान भटक गया और उसने यह नहीं देखा कि सिग्नल पर रेड लाइट जल चुकी है। इस लापरवाही के चलते बस ने उस लेडी को टक्कर मार दी जिस पर माइलो नजर रखे हुए था। इस तरह से माइलो ने अपनी कैलकुलेशन के दम पर एक खून कर दिया और उसे बड़ी चालाकी से एक हादसा बना दिया। अगले सीन में हम ओलिविया नाम की एक लड़की को देखते हैं जो एफबीआई के फ्रिंज डिपार्टमेंट में काम करती है। आज ओलिविया काफी दिनों बाद काम पर लौटी है क्योंकि पिछले मिशन के दौरान उसके सर में थोड़ी चोट आ गई थी और इसलिए उसे एक लंबी छुट्टी पर भेजा गया था। जब ओलिविया हेडक्वार्टर पहुंची तो चार्ली नाम के एक दूसरे ऑफिसर ने उसका welcome किया। चार्ली इन सभी का हेड है और इस पूरे डिपार्टमेंट का सुपरवाइजर भी। इसके बाद हम एफबीआई के चीफ बिशप को देखते हैं जो अपने ऑफिस में किसी से बातें कर रहा था। यहाँ यह खुलासा होता है कि ओलिविया एक असली इंसान नहीं बल्कि एक क्लोन है। चीफ ने ऐसा इसलिए किया था क्योंकि पिछले मिशन के दौरान ओलिविया की जान चली गई थी। चूंकि ओलिविया उनकी सबसे बेस्ट एजेंट थी, इसलिए चीफ उसे खोना नहीं चाहता था और उसने एक क्लोन के अंदर ओलिविया की सारी यादें डाल दी और उसे फिर से जिंदा कर दिया। थोड़ी देर बाद डिपार्टमेंट के लोगों को उस हादसे की खबर लगी जहां एक बस ने एक औरत को टक्कर मार दी थी। चार्ली सभी को बताता है कि पिछले एक हफ्ते में ऐसे हादसों की खबरें दो बार आ चुकी हैं और हो ना हो इसके पीछे जरूर किसी इंसान का हाथ है। थोड़ी देर बाद ये सभी उस लोकेशन पर पहुंचे और वहां मौजूद लोगों से पूछताछ करने लगे। इस इन्वेस्टिगेशन को लीन नाम का एक ऑफिसर लीड कर रहा था जिसका चेहरा पूरी तरह से जला हुआ था। चार्ली ने उस डेड बॉडी की जांच की और उसके फिंगरप्रिंट से यह पता लगाया कि मरने वाली औरत का नाम जूलियन फस्टर है। वहीं दूसरी तरफ ओलिविया ने उस बस ड्राइवर से कुछ पूछताछ की। ड्राइवर ने बताया कि उसके आज तक के करियर में उसने एक छोटे से जानवर तक को नहीं मारा और वह खुद भी हैरान है कि उससे इतनी बड़ी गलती कैसे हो गई। जांच के दौरान लीन को क्राइम सीन पर वह PENCIL दिखाई दी जो उसे पूरी तरह से हैरान कर गई। थोड़ी पूछताछ करने पर यह पता चला कि सड़क किनारे बैठा वह आदमी इसी PENCIL को उठाने गया था और इसी बीच उसकी टक्कर साइकिल वाले से हो गई। यह सुनकर लीन समझ गया कि इस पूरे फसाद की जड़ यही PENCIL है।
और इसी ने उस चेन रिएक्शन की शुरुआत की होगी जिसके चलते उस औरत की मौत हो गई। इसके बाद ये सभी लोग हेडक्वार्टर पहुंचे, जहां लीन और चार्ली पिछले हफ्ते हुए हादसों में कोई कनेक्शन ढूंढने की कोशिश करने लगे। पहले तो इन हादसों में उन्हें कोई कनेक्शन नहीं मिला, लेकिन जब लीन ने इन तस्वीरों को ध्यान से देखा तो उसे उनमें वह PENCIL कॉमन दिखाई दी। इससे उसका शक यकीन में बदल गया कि इन दोनों हादसों के पीछे किसी इंसान का हाथ है। इसके बाद लीन और चार्ली ने एस्ट्रिड नाम की एक लेडी को बुलाया, जो इस फ्रिंज डिपार्टमेंट की एक मैथमेटिशियन है। एस्ट्रिड सभी को बताती है कि एक ऐसे चेन रिएक्शन को जन्म दे पाना और उसे अपने फेवर में इस्तेमाल करना किसी भी इंसान के लिए इम्पॉसिबल है। लेकिन वह अभी कुछ और कहती कि तभी इन लोगों को एक और हादसे की खबर मिलती है। खबर मिलते ही यह सभी फौरन उस लोकेशन पर पहुंचे जहां उन्होंने देखा कि इस बार उनका विक्टिम जिंदा बच गया है। पूछताछ करने पर यह खुलासा हुआ कि एक छोटा सा कुत्ता अचानक से बस के सामने आ गया, जिससे यह बस आउट ऑफ कंट्रोल हो गई। इस पूछताछ के दौरान ओलिविया की नज़र उस लुढ़की हुई PENCIL पर गई और वह फौरन समझ गई कि यह चेन रिएक्शन अभी खत्म नहीं हुआ है। जब ओलिविया ने आसपास नज़र दौड़ाई तो उसे ब्रिज पर खड़ा माइलो दिखाई दिया। ओलिविया देखती है कि माइलो रोड के उस पार एक आदमी को देख रहा है जो हेडफोन लगाए रोड को क्रॉस करने की कोशिश कर रहा था। तभी सामने से आ रही एम्बुलेंस ने उसे टक्कर मार दी और इस आदमी की मौके पर ही मौत हो गई। यह देखते ही ओलिविया ने अपने टीम मेंबर्स को उसकी सूचना दे दी और फौरन माइलो की ओर भागी। ओलिविया को अपनी तरफ आता देख माइलो ने कुछ हिसाब किताब लगाया और पास में पड़ी एक सा को पुल से नीचे फेंक दिया। माइलो के ऐसा करते ही सामने से आ रही बस ने अपना रास्ता बदल दिया और सीधा उस ब्रिज की तरफ बढ़ने लगी जिसके ऊपर माइलो खड़ा था। इधर ओलिविया भी ब्रिज के ऊपर पहुंची और माइलो के सामने अपनी बंदूक तान दी, लेकिन अभी वह कुछ कर पाती उससे पहले माइलो ने इस ब्रिज से जंप लगा दी और सीधा उस बस के ऊपर जा गिरा। जब तक ओलिविया कुछ समझ पाती तब तक माइलो उसकी गिरफ्त से निकल चुका था। इसके बाद माइलो अपने घर पहुंचा, जहां उसकी बहन मैडी उसके लिए परेशान हो रही थी। मैडी कहती है कि पिछले कुछ दिनों में हमें हॉस्पिटल से काफ़ी कॉल्स आ चुके हैं और हमें जल्द से जल्द डॉक्टर से मिलने जाना होगा। लेकिन काफ़ी समझाने के बाद भी माइलो हॉस्पिटल जाने के लिए राजी नहीं हुआ और मैडी की बातों को नज़रअंदाज कर दिया। यहाँ मैडी ने उसे सरेंडर करने को कहा और उसे समझाया कि वह इस जुर्म की दुनिया में कितना आगे निकल चुका है। हालांकि माइलो को इन बातों से कोई फर्क नहीं पड़ा और वह अपने किए हुए कामों को जस्टिफाई करने लगा। लेकिन अभी वह कुछ और कहता तभी मैडी ने उसे एक प्लास्टिक का घोड़ा दिखा दिया जो उसे उसकी माँ ने दिया था। अब यह घोड़ा देखकर माइलो काफ़ी अनकंफर्टेबल हो गया और उसे अपनी माँ की याद आ गई जो अब इस दुनिया में नहीं है। इसके बाद हम एजेंट ली को देखते हैं, जिसे रेगुलर स्किन चेकअप के लिए हॉस्पिटल लाया गया था। अब चेंबर में जाने से पहले ली ओलिविया से कहता है कि तुम उन तीनों लोगों के बीच कोई कनेक्शन ढूंढो जो इन हादसों में मारे गए हैं।
अब इन बातों को ध्यान में रखकर ओलिविया अपने हेडक्वार्टर्स पहुंची और इन तीनों विक्टिम्स के बीच कोई कनेक्शन ढूंढने की कोशिश करने लगी। अब थोड़ी जांच के बाद ओलिविया को यह पता चला कि जो तीन लोग उन हादसों में मारे गए थे वे सभी एक ही हॉस्पिटल में काम करते हैं। इसके बाद ओलिविया ने यह सारी जानकारी चार्ली को दी और ये दोनों फौरन उस हॉस्पिटल में पहुंच गए। यहाँ ओलिविया की नज़र कुछ मरीजों पर गई जो सेम टू सेम वही PENCIL यूज कर रहे थे जो उन्हें क्राइम सीन पर मिली थी। थोड़ी देर बाद यह दोनों डॉक्टर लेविन से मिले और उन्हें उन तीनों विक्टिम्स की तस्वीर दिखाई। डॉक्टर लेविन ने उन तीनों लोगों की पहचान की और ओलिविया को बताया कि ये तीनों लोग इसी हॉस्पिटल में काम करते थे और एक खास एक्सपेरिमेंट का हिस्सा थे। इस एक्सपेरिमेंट के तहत हम दिमागी रूप से बीमार लोगों का इलाज करते हैं और एक खास दवाई के जरिए हम उनकी मेंटल आईक्यू को बढ़ा देते हैं और फिर इस प्रोसेस को रिवर्स करके हम उनकी मेंटल आईक्यू को नॉर्मल कर देते हैं। इसके बाद डॉक्टर ने उन्हें कुछ पेशेंट की वीडियोस दिखाई और इन वीडियोस में ओलिविया ने माइलो को नोटिस किया। अब डॉक्टर लेविन ने बताया कि माइलो भी उनका एक पेशेंट है और इस एक्सपेरिमेंट का एक हिस्सा है। एक्सपेरिमेंट के बाद माइलो को उसकी बहन की देखभाल में घर भेजा गया और एक हफ्ते बाद दोबारा से हॉस्पिटल आने को कहा गया ताकि इस एक्सपेरिमेंट को रिवर्स करके उसकी दिमागी हालत को नॉर्मल किया जा सके। पर जब एक हफ्ते बाद हॉस्पिटल स्टाफ ने उसे कॉल किया तो उसने वापस आने से मना कर दिया और अपना फोन स्विच ऑफ कर लिया। अब माइलो की बहन का पता लगते ही ओलिविया और चार्ली ने उससे मिलने का फैसला किया और फौरन हॉस्पिटल के बाहर आ गए। लेकिन वो इस बात से अनजान थे कि माइलो ओलिविया की हर एक मूवमेंट को ऑब्जर्व कर रहा है और इन मूवमेंट्स में दिखने वाले पैटर्न को एनालाइज करके उसके अगले मूव को जानने की कोशिश कर रहा है। अब थोड़ी देर बाद ओलिविया और चार्ली माइलो के घर पहुंचे, जहां उनकी मुलाकात मैडी से हुई। उन्होंने मैडी से माइलो के बारे में पूछा, जिस पर मैडी ने जवाब दिया कि उसे माइलो के बारे में कुछ नहीं पता। अब यहाँ इन दोनों को शक हो गया कि मैडी जरूर उनसे कुछ छुपा रही है, इसलिए ओलिविया ने उसे माइलो के किए मर्डर के बारे में बताया और उसे समझाया कि माइलो का आज़ाद घूमना कितना खतरनाक हो सकता है। इस बातचीत के दौरान जब चार्ली घर की तलाशी ले रहा था, तब ओलिविया ने मैडी को अपनी बहन के बारे में बताया जो अब इस दुनिया में नहीं है। यह सुनकर मैडी को काफी बुरा लगा, क्योंकि कुछ महीनों पहले ही उसने भी अपनी माँ को खोया था। अब इस मिलते जुलते हालात ने मैडी के दिल में हमदर्दी भर दी और उसने ओलिविया को माइलो के बारे में कुछ जानकारी दी। मैडी ने बताया कि उस एक्सपेरिमेंट के बाद माइलो का दिमाग काफी तेज हो चुका है और वह अपनी कैलकुलेशन को यूज करके अपने आसपास हो रही घटनाओं की भविष्यवाणी कर सकता है और उसके कंसंट्रेशन को भंग करने के लिए उसे वो लकड़ी का घोड़ा दिखाना होगा जो हमें हमारी माँ ने दिया था। इसके बाद मैडी ने ओलिविया को एक लिफाफा दिया जिसके अंदर उस होटल का एड्रेस था जहां माइलो पिछले कुछ दिनों से रुका हुआ है। यहाँ मैडी ने ओलिविया से कहा कि अब वो यह घर छोड़कर जा रही है क्योंकि वो माइलो की इन हरकतों से तंग आ चुकी है। अब एड्रेस मिलते ही ओलिविया और चार्ली उस होटल की तरफ निकल गए जहां माइलो पिछले कुछ दिनों से छुपा बैठा है।
वहीं दूसरी तरफ हम माइलो को देखते हैं जो होटल की खिड़की पर खड़ा होकर कुछ कैलकुलेशन कर रहा था। वह अपने सामने मौजूद कंस्ट्रक्शन एरिया को देख रहा था जहां लो ऑक्सीजन लेवल का बोर्ड लगा हुआ था। दरअसल इस कंस्ट्रक्शन एरिया में धूल मिट्टी काफ़ी ज़्यादा थी और यहाँ सांस लेने के लिए एक ऑक्सीजन पंप की ज़रूरत थी। अब माइलो ने अपनी कैलकुलेशन करी और ओलिविया को जान से मारने का प्लान बनाया। माइलो का प्लान यह था कि वो ओलिविया को इस कंस्ट्रक्शन एरिया तक लाएगा और जब ओलिविया ऑक्सीजन ब्रेक लेगी तब वह सीमेंट के ब्लॉक्स को उसके ऊपर गिराकर उसे जान से मार देगा। अब माइलो की भविष्यवाणी के हिसाब से ओलिविया और चार्ली उस होटल तक पहुंचे जहां ओलिविया की नज़र माइलो पर गई, जो कि सड़क के उस पार खड़ा होकर इनका इंतजार कर रहा था। अब ओलिविया को देखते ही माइलो उस कंस्ट्रक्शन एरिया की तरफ भागा और यह देखकर ओलिविया भी उसका पीछा करने लगी। अब ओलिविया, जो कि एक क्लोन है, वह इस लो ऑक्सीजन लेवल के साइन बोर्ड को समझ नहीं पाई और बिना ऑक्सीजन पंप लिए उस कंस्ट्रक्शन एरिया में चली गई। अब ओलिविया के ऐसा करने से माइलो की सारी कैलकुलेशन गलत हो गई और जिन ब्लॉक्स के नीचे दबाकर वह ओलिविया को मारना चाहता था, ओलिविया उनसे भी बच निकली। अब अपनी कैलकुलेशन को गलत होता देख माइलो पूरी तरह से शॉक हो गया और अंत में ओलिविया के हाथों पकड़ा गया। लेकिन पर्याप्त ऑक्सीजन न मिलने के चलते ओलिविया को सांस लेने में तकलीफ होने लगी और वह सीधा जमीन पर जा गिरी। यह देखकर माइलो ने भागने की कोशिश की, लेकिन लास्ट मोमेंट पर चार्ली वहां पहुंच गया। यहाँ उसने माइलो पर अपनी बंदूक तानी और ओलिविया को ऑक्सीजन देकर उसकी जान बचाई। अब इस पूरी भागदौड़ के बाद चार्ली ने ओलिविया से पूछा, तुम बिना ऑक्सीजन पंप लिए उस एरिया में क्यों चली गई? इस पर ओलिविया ने जवाब दिया कि माइलो को पकड़ने की जल्दबाजी में उसका ध्यान उस साइन बोर्ड पर गया ही नहीं, जबकि सच्चाई तो यह है कि ओलिविया उस साइन बोर्ड को देखकर भी समझ नहीं पाई, क्योंकि वह एक क्लोन है और यह साइन बोर्ड उसके लिए बिल्कुल नया है। अब आखिरी सीन में हम माइलो को देखते हैं जो कि एक आइसोलेटेड चेंबर में बंद था और एक सुपर कंप्यूटर से बातें कर रहा था। डॉक्टर्स का कहना था कि माइलो का दिमाग इतना एडवांस हो चुका है कि उसके विचारों को समझ पाना किसी भी इंसान के लिए इम्पॉसिबल है। अब यह जानकर मैडी को काफ़ी दुख हुआ, क्योंकि वह चाहकर भी अपने भाई की मदद नहीं कर सकती थी। लेकिन जाने से पहले वह एक आखिरी बार माइलो से मिलने आई और उसके सामने यह खिलौने वाला घोड़ा रखकर चली गई।